हेलो दोस्तों, मैं हूँ कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साइड में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करें। इससे क्या होगा कि मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए देर ना करते हुए आज की ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बढ़िया सी स्पेशल गुड़ की चाय बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करके दूध गर्म करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग ही आधे लीटर दूध का इस्तेमाल किया है। इस चाय को बनाने के लिए हम यहाँ पर फुल फैट वाले दूध का इस्तेमाल करेंगे। दूध और पानी की मात्रा कितनी लेनी है वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी। यहाँ पर हम दूध को अच्छे से उबालेंगे। मीडियम फ्लेम पे दूध को हम लगभग सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से उबालेंगे। जितना अच्छे से आप दूध को उबालते हैं उतनी अच्छी आपकी चाय जो है गाढ़ी और अच्छे से मलाईदार बन के तैयार हो जाती है। सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं दूध जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से उबल चुका है। तो अब हम चलते हैं चाय बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके फिर से सेम पतीले में हम एक कप पानी डालेंगे। पानी नापने के लिए मैंने यहाँ पर ये मेजरिंग कप का इस्तेमाल किया है। कितने लोगों के लिए आपको चाय बनानी है उस हिसाब से आप कोई भी कप या कटोरी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे ही पानी जो है अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें दो टेबल स्पून इतना बारीक कटा हुआ गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ की मात्रा को आप अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सिर्फ एक कप के हिसाब से दो टेबल स्पून इतना गुड़ डाला है। इसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर चौथाई चम्मच के करीब इलायची पाउडर डाला है। इसके बाद लगभग एक चम्मच हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। अदरक और इलायची जो है गुड़ की चाय में बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेके आता है। बहुत सारे लोगों की शिकायत रहती है कि गुड़ की चाय जो है हमेशा फट जाती है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बिना फटे ये गुड़ की स्पेशल चाय जो है बनाकर दिखाऊंगी। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं चाय में उबाल आ चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से लगातार चलाते हुए इस चाय को लगभग सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से उबालेंगे। जब हम नॉर्मल चाय बनाते हैं यानी कि चीनी की चाय बनाते हैं तो दूध को पहले डालते हैं, इसके बाद चाय को अच्छे से उबालते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम गुड़ की चाय बना रहे हैं, इसीलिए गुड़, चाय पत्ती और पानी को हम अच्छे से उबालेंगे और इसके बाद लास्ट में हम इसमें उबलता हुआ दूध डाल के गैस की फ्लेम को बंद करेंगे तो आपकी चाय जो है बन के रेडी हो जाती है। इस स्टेप में हम जितना ज़्यादा चाय को उबालते हैं उतनी अच्छी आपकी चाय जो है बन के तैयार हो जाती है। शक्कर की तुलना में गुड़ की चाय जो है सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है और ख़ास करके ठंड में सर्दी, खांसी, जुकाम या कफ के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। सात से आठ मिनट के बाद हम इसमें दूध डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग एक कप दूध का इस्तेमाल किया है। ध्यान रखें जितना हमें यहाँ पर पानी डाला था उतना ही मैंने यहाँ पर दूध का इस्तेमाल किया है। मिला देंगे इसे अच्छे से।
और लास्ट में सबसे ज़रूरी बात यह कि गुड़ की चाय बनाते समय लास्ट में हमें इसमें उबलता हुआ दूध डालना है और तुरंत गैस की फ्लेम को बंद करना है। अगर आप इसे ज़्यादा देर तक उबालेंगे तो ये गुड़ की चाय जो है फटने की संभावना रहती है, इसलिए इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। वीडियो में बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करके ठंड में आप भी इस गुड़ की स्पेशल चाय को घर पे ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसी ही नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।